हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आई हूँ जिसे आप स्टोर करके पंद्रह दिन तक रख सकते हैं। पंद्रह दिन क्यों, आप एक महीना तक रख सकते हैं। इसका टेस्ट एकदम बिस्किट जैसा लगता है, एकदम खस्ता और बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें लेना है एक कप पिसा हुआ चीनी। चीनी को आप मिक्सी के जार में डाल के पीस लें। आप चाहें तो डायरेक्ट चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन पिसा हुआ चीनी ज़्यादा आराम लगता है। अब इसमें तीन चम्मच घी डालेंगे। आप चाहें तो घी को मेल्ट करके भी ले सकते हैं, नहीं तो फिर डायरेक्ट ऐसे भी ले सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे दो चुटकी नमक। यदि आप कुछ भी मीठा बना रहे हो और उसमें नमक डालोगे ना तो बहुत ही अच्छी तरह से टेस्ट को बैलेंस करता है और अच्छा बनता है कोई भी चीज़। अब इसमें आधा कप पानी डालेंगे। पानी डाल के अच्छी तरह से चीनी को घोल लेंगे। ठंडा पानी रहने के कारण घी घुलेगा नहीं, घी ऐसे ही रह जाएगा, तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। बस इस तरह से कुछ मिनट के लिए घोलेंगे कि चीनी घुल जाना चाहिए, पूरा मेल्ट होना चाहिए। अभी अच्छी तरह से घी और चीनी मेल्ट हो गया। अब इसमें डालेंगे तीन कप मैदा। तो स्टार्टिंग में एक कप मैदा डालेंगे और एक कप मैदा डाल के हाथ से ही इस तरह से मिक्स करेंगे। अभी हमने इसमें एक कप मैदा डाला है तो ये थोड़ा सा गीला लग रहा है। फिर से एक कप मैदा इसमें डालेंगे। एक ही बार में पूरा मैदा नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे तो ये बहुत ही अच्छा खस्ता बनता है। और मेहनत ताकत नहीं लगाना है, बस हल्का इस तरह से रफली मिक्स करना है। जैसे नहीं होता है ना कि हाथ में ताकत नहीं लगाना है, बस हल्का हल्का हाथ से मिक्स करेंगे। फिर मिक्स हो गया, फिर अब एक कप मैदा डालेंगे। टोटल मैंने यहाँ पे तीन कप मैदा डाला है। बस मैदा डाल के इस तरह से फिर रफली ही मिक्स करेंगे। जैसे रफली मैदा को मिक्स करेंगे ना तो चिकना नहीं दिखेगा। देखिए इस तरह से दिख रहा है, हल्का सा गीला ही रखना है, बहुत ज़्यादा सख्त नहीं रखना है। रफली मैदा को मिक्स करेंगे ना तो देखिए इस तरह से तोड़ेंगे तो लोच नहीं रहेगा, बिल्कुल भी लोच नहीं रहेगा, बस ऐसे ही टूट जाएगा। और अच्छी तरह से मसल मसल के मैदा को गूँथेंगे ना तो लोच आ जाएगा, वैसा नहीं चाहिए। बस अब इसे पाँच से सात मिनट के लिए छोड़ देंगे। दूसरी तरफ चीनी का चाशनी बनाएंगे। उसके लिए एक बर्तन में एक कप चीनी डालेंगे और एक कप चीनी में आधा कप पानी डालना है। बस अच्छी तरह से चीनी को घोल लेंगे कि चीनी मेल्ट हो जाए। अब ये चीनी मेल्ट हो गया है। अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा फूड कलर। ये पूरी तरह ऑप्शनल है, इसलिए डाल रहे हैं कि देखने में सुंदर लगता है। यदि आप नहीं भी डालेंगे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सेम वैसे ही रेसिपी बनेगी। बस अब चेक करना है चाशनी को। इसमें हमें एक तार वाली चाशनी नहीं चाहिए, बस हल्का सा चिपचिपापन रहे उतना ही हमें चाहिए। ऐसे हाथ में लेंगे और लेके इस तरह से देखेंगे ना तो हल्का सा चिपचिपापन लगेगा, बस वैसा ही चाहिए, तार बिल्कुल भी नहीं बनेगा।
तो बन के ये चाशनी रेडी हो गया। अब इसे साइड में रख देते हैं। जब तक हमने चाशनी बनाया तब तक ये मैदा भी पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया है। तो बस एक मीडियम साइज़ का लोई ले लेते हैं और लोई को मसलना नहीं है, बस हल्के हल्के हाथ से इस तरह से करना है। मैं इसलिए हल्के हल्के हाथ से बोल रही हूँ ना कि जब इसे आप बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छी तरह से खस्ता बनेगा, फटा-फटा बनेगा। अब इससे बेल लेंगे, मोटा ही बेलना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है। और एक बार में बहुत बड़े साइज़ का लोई ना लें और बहुत बड़े साइज़ का बेले भी नहीं, बस एकदम मोटा हमने बेल के रेडी कर लिया है। अब इसे कट कर लेंगे। कोई भी छोटे साइज़ का डब्बा का ढक्कन हो, कुछ भी, आज मैं यहाँ कुकी कटर से कट कर रही हूँ। आप चाहें तो छोटे-छोटे साइज़ का बना भी सकते हैं हाथ से, यदि आपके पास कुकी कटर नहीं है तो। बस इस तरह से निकाल लेंगे और बाकी का भी हम सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे। अब हमने सारे को बना के रेडी कर लिया है तो इसे फ्राई करेंगे। तो आज इसे हम फ्राई करेंगे घी में, क्योंकि घी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, खुशबू। तो बस गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और मीडियम फ्लेम में सारे को डाल देंगे। स्टार्टिंग में गैस का फ्लेम मीडियम ही रखना है। अब इसे पलट लेते हैं। पलट के अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। आप देख सकते हैं हल्का फटा-फटा दिख रहा है, बस इसी तरह से पूरा बनेगा। अभी अंदर अच्छी तरह से कुक हो चुका है तो गैस का फ्लेम हाई कर देते हैं और हाई फ्लेम में इसे पलट पलट के तल लेंगे। अभी पूरी अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया, आप देख सकते हैं एकदम खस्ता बना है, देखने से ही दिख रहा है जैसे बिस्किट होता है ना, बस वैसा टेस्ट लगता है खाने में, एकदम बिस्किट की तरह से। बस अब इसे हम निकाल लेते हैं और बाकी का भी हम सेम इसी तरह से तल लेंगे। अब क्या करना है, जो हमने चाशनी बना के रेडी कर रखा है वो चाशनी में डाल देंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट ऐसे भी खा सकते हैं, क्योंकि हमने पहले भी चीनी डाला है। तो आप सोच रहे होंगे कि पहले चीनी भी डाला हुआ है फिर चाशनी में, तो आप प्लेन भी खा सकते हैं। यदि थोड़ा सा और ज़्यादा मीठा खाना है, थोड़ा सा एकदम अंदर से गीला वाला चिप चिप जो रहता है वो खाना है, जूसी वाला, तो फिर आप चाशनी में डाल दें। तो चाशनी वाला भी बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। और आप चाहें तो बस ऐसे भी खा सकते हैं ये वाला, ये भी बहुत ही टेस्टी लगता है, एकदम खस्ता लगता है। मीन्स इतना खस्ता रहता है ना कि जिसका दांत नहीं है वो भी आसानी से खा लेगा। देख सकते हैं कितना आसानी से ये टूटा। अब मैं आपको एक पीस चाशनी वाला तोड़ के दिखाती हूँ कि ये भी कितना अंदर से एकदम एकदम सॉफ्ट बना है, अंदर से एकदम ये जूसी है। यदि आप ये सूखा वाला बनाएंगे तो आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।